Hello friends, wish you all very happy Makar Sankranti and happy Pongal, happy Uttarayan. तो हर स्टेट में ये फेस्टिवल मनाया जाता है, जिसे ना फेस्टिवल ऑफ हार्वेस्टिंग भी कहा जाता है, क्योंकि ना मतलब इस सीजन में जितने भी नए अनाज, जितने भी ग्रेन्स आते हैं, उन सबको लेकर के ये फेस्टिवल, उन सबकी खुशी का ये त्योहार है। तो आज है हैप्पी मकर संक्रांति। तो हर स्टेट के लोग अपने अपने तरीके से मनाते हैं। तो आज मैं आपको दिखाऊंगी कि हम बिहारी कैसे ये फेस्टिवल मनाते हैं। तो चलिए आज का ब्लॉग हम कंटिन्यू करते हैं। तो अभी मैं नहा कर आ गई हूँ और अभी मैं जा रही हूँ पूजा करने, और उसके बाद आगे का मैं दिखाऊंगी कि हम लोग सुबह से लेकर शाम तक आज क्या बनाते हैं और आज क्या खाते हैं। तो चलिए ब्लॉग कंटिन्यू करते हैं।
तो फ्रेंड्स ये है संक्रांति का ब्लॉग। तो सुबह नहाने के बाद जैसा कि आप पीछे देख ही चुके हैं, तो मैं आ गई थी यहाँ पर पूजा करने के लिए। और पूजा में जैसा कि तिल और काला तिल, वाइट तिल, तिलकुट, ये सब जो चढ़ाया जाता है भगवान को। तो यहाँ पर मैं पूजा करने के बाद मैंने सोचा कि पूजा करने के बाद ना पहले वो जो दान हम करते हैं ना, आज के दिन संक्रांति के दिन दान का बहुत महत्व होता है। आज तिल और फिर जो हम लोग ना मतलब आज जो खाते हैं उन सारी चीज़ों का भी दान किया जाता है। तो रात में जैसे संक्रांति के दिन में ना हम बिहारी लोग खिचड़ी खाते हैं। जिस तरह साउथ में पोंगल बनता है ना, तो इधर लोग स्वीट और खारा भी लोग बनाते हैं, तो ठीक उसी तरह हम लोग खिचड़ी भी खाते हैं। और दिन में दही और चूड़ा, मतलब कि अवलक्की और कर्ड। तो यहाँ पर पूजा मेरी हो गई थी। और उसके बाद ये चावल, उड़द का दाल और वो कोहड़ा मतलब कि पंपकिन, तो उसके साथ दान किया जाता है चूड़ा, फिर तिल, तिलकुट, ये सब। तो यहाँ पर मेरा ये दान पुण्य का काम हो गया था। उसके बाद हस्बैंड भी नहा कर आ गए थे, उन्हें भी मैंने बिठाया था। इन्हें ना बार बार मतलब बताना पड़ता है कि सेकंड इंडेक्स फिंगर जो है ना उसे टच नहीं करते जब पूजा करते हैं, तो ऐसा बहुत सारे लोगों को पता भी होगा शायद। तो उन्हें भी मैंने दे दिया था। और इधर मिष्टी हंस रही थी कि पापा को हर बार सिखाना पड़ता है। उसके बाद हम लोग आ गए थे कि पहले ना काला वाला तिल आज मुंह में लेते हैं सबसे पहले, उसी से आज का दिन स्टार्ट होता है। तो यहाँ पर हम तीनों ने अपने लिए प्लेट में सजाया था और फिर हम लोग यहाँ बैठ गए थे खाने के लिए। और उसके बाद अब मैं बनाऊंगी आज की स्पेशल सब्जी जो दही चूड़ा के साथ हम बिहारी लोग खाते हैं। हम लोग तो खा ही रहे थे, तो जिया को भी बुलाया जा रहा था, लेकिन जिया ना, जिया को पता नहीं काले चीज़ से क्या प्रॉब्लम है, किसी भी चीज़ में कहीं भी कुछ भी काला देखती है ना तो उसे मुंह में भी नहीं लेना होता है। वो सबको बोल रही थी नहीं छीछी ये नहीं लेगी जिया। <laughs> उसके बाद इसकी मस्ती देखी।
ठीक है ठीक है, खा लो खा लो जिया, खाओ
हम्म।
वो बोला है काटो, ये काटी काटी देखो।
जिया, कट करो।
उसके बाद फिर मैं आ गई थी, मतलब हम लोग खा पी चुके थे वो। उसके बाद आ गई थी मैं सब्जी बनाने के लिए। आलू गोभी और मटर की सब्जी आज बनती है। इवन बहुत सारे लोग बहुत तरह तरह की चीज़ें बनाते हैं। इवन कोहड़े की, मतलब कि वो जो पम्पकिन था ना येलो वाला, उसकी भी सब्जी बनाते हैं। इवन हमारे यहाँ ना बैगन का चोखा भरता भी बनता है आज। तो मैं वो बैगन का भरता बना लेती हूँ क्योंकि रात में ना खिचड़ी पे भी ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है। ये कोहड़ा जो देख रहे हैं इसलिए मैंने उसमें डाला है कि आज बनाते हैं, लेकिन मेरे घर में कोहड़ा कोई खाता नहीं है, तो इसीलिए ना मैंने उसमें डाल दिया कि उसकी रस्म, मतलब जो विधि बोलते हैं ना, वो हो जाए कि मैंने बनाया। इधर अमेजन से ना मैंने वो डोसा तवा मंगाया था क्योंकि डोसा वाला तवा ख़राब हो गया था, तो ये मैंने प्रेस्टीज का ओमेगा वाला मंगाया और सच में काफ़ी अच्छा है। और मैंने इस बार इसीलिए इसे नया मंगाया था क्योंकि ना वो इंडक्शन बेस का आ जाए, ताकि इंडक्शन पे भी मेरा काम होता रहे। नहीं तो ऐसा ना मतलब स्पेशली देखना पड़ता है, अच्छा गैस पे ही बनेगा, इंडक्शन पे इधर नहीं बन सकता। सुबह जैसे कुक आता है ना तो उससे मतलब उधर वो काम करता रहता है, इधर इंडक्शन पे जो होने वाले काम होते हैं वो मैं कर लेती हूँ फटाफट, इसलिए मैंने ये मंगाया। तो इधर जिया कुछ खा नहीं रही थी, तो उसके लिए मैंने कहा कि मैं उसे पहले डोसा बना के दे देती हूँ और फिर इसका ट्रायल भी हो जाएगा कि कैसा काम कर रहा है। उसके बाद इधर सब्जी तो मेरी भुनी रही थी, तो ये आलू गोभी सब फ्राई हो चुका था और इधर ये डोसा भी रेडी हो गया था। तो मैं आ गई थी उसे उठाकर मिष्टी को, सॉरी जिया को देने के लिए। तो मिष्टी जिया ना मेरे मुंह से ऐसा ही चलता रहता। उसके बाद इधर मसाला ग्रेवी तैयार करने की, तो ग्रेवी मतलब ना ये सूखी सब्जी बनेगी, ज़्यादा ग्रेवी वाली नहीं, क्योंकि दही चूड़ा के साथ खाना है, कोई चावल के साथ तो खाना नहीं। इधर मैंने इसमें प्याज डाल दिया, इसे भुनने के बाद इधर मैं फिर मसाले की तैयारी करूँगी। तो आज ना बिना प्याज के, मम्मी तो मेरी ना बिना प्याज के यहाँ सब्जी बनाती हैं, लेकिन हम लोग बनाते हैं। इधर ये बैगन को मैं उसमें होल कर रही थी, उसे गैस पे देना था पकने के लिए, तब जा कर के उसका भरता और चोखा बनाएंगे। तो उधर मैंने डाल दिया। इधर एक्चुअली मैं डाल दी थी और फिर मुझे सडनली याद आया कि अरे इसमें मैंने ऑयल लगाया नहीं, तो फिर मैंने फटाक से ऑफ़ किया और फिर आकर आ गई थी ऑयल लगाने, क्योंकि ऑयल लगाने से ना उसके छिलके ना मतलब काफ़ी अच्छे से स्किन जो है उसकी पील हो जाती है, इसीलिए। तो यहाँ मैंने ये मसाला डाल दिया और उसके बाद इसमें थोड़ा जब वो भुन जाएगा तो अब इसमें टमाटर डाल देंगे। उधर बैगन भी आप देख ही रहे हैं हाफ हो चुका है, हाफ बचा हुआ है, इसे मैंने कवर कर दिया। उसके बाद बैगन को भी पलट पलट के मैं पका रही थी चारों तरफ से, क्योंकि उसकी डंडी की तरफ ना उसे पकाना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। इधर ये मसाला रेडी था। अब मुझे इसमें डालना था वो आलू गोभी जो मैंने फ्राई करके पहले से रखा है।
तो ये सब्ज़ी ना सच में आज ना एक अलग ही सी ही सब्ज़ी होती है। जैसे बोलते हैं ना कोई भी फेस्टिवल त्यौहार वाले दिन ना आप कुछ भी बनाओ उसका टेस्ट अलग ही आता है। तो यहाँ पर ये सब्ज़ी का कलर भी देख ही रहे हैं, काफ़ी अच्छा सा आया है। तो ये सब्ज़ी भुन गई थी, इसमें अब पानी मुझे डालना था। उधर बैगन हो गया था, टमाटर भी आप देख ही रहे हैं, टमाटर को भी मैंने पका दिया था। इसके बाद ना ये गैस साफ़ करना भी एक बड़ा काम हो जाता है। तो इस सब्ज़ी को मैंने कवर कर दिया। इधर इन सबको मैं पील करने लगी थी, टमाटर मैंने कर दिया था, ये बैगन का भी। तो तेल लगाने की वजह से ना अच्छे से निकल जाता है स्किन इसका, वरना ना ऐसे आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती है उसको निकालने के लिए। उसके बाद आज के चोखे में ना ये एक अलग वाला चोखा, मतलब प्लेन, ज़्यादा कुछ नहीं, इसमें सिर्फ ऑयल, नमक और जिसको मतलब ऑनियन और गार्लिक खाना होगा वो भी उसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन हम लोग आज नहीं करते, ये सादा वाला ही फ्लेवर अच्छा लगता है। तो यहाँ पर ये चोखा भी मेरा रेडी हो गया था, बैगन का भरता। उसके बाद मैं आ गई थी, आज जैसा बोलते हैं ना कि आज पैरों में कलर फेस्टिवल है ना, तो आपको अच्छे से करना चाहिए। तो मैंने चूड़ी तो सुबह ही बदल ली थी, पैरों में कलर नहीं लगाया था, तो मैं आई तो उससे पहले ही जिया की बदमाशी शुरू हो गई थी। आप देखिए।
हो गया उसमें भी। हम्म हम्म दो दो ऐसे वो दो this finger. हम्म वो अभी ऐसे रखो, फ्रॉक में लग जाएगा, ऐसे रखो, ऐसे ऐसे।
तो जिया जो है ना, आप जैसे नेल पेंट लेकर बैठो खुद ही बैठ जाती है। इधर ये जो इलेक्ट्रिक केटल आपने पिछले ब्लॉग्स वगैरह में देखा ही था, मेरा इलेक्ट्रिक केटल ख़राब हो गया था तो परेशानी हो गई थी, तो मैं नया वाला जो आया था उसे भी मैं आज स्टार्ट करने वाली थी। उसके बाद हमारा ये आज का खाना, देखिए चूड़ा, चूड़ा जिसे ना दूध में हम लोग ना सोक करके रखते हैं, तब दही के साथ खाते हैं। उसके बाद ये शाम का है गाइस, शाम को ना मतलब ना खिचड़ी बनानी थी, तो उससे पहले ना मैंने अपने लिए थोड़ी चाय बनाई। मुझे ना दही खाते ही कोल्ड हो गया फिर से, और इधर ना कोल्ड बहुत बार रिपीट हो रहा है। अभी जब मैं ये वीडियो में कल ही डालने वाली थी, लेकिन कल टाइम नहीं डाल पाई, इसी कोल्ड की वजह से मैं बोल नहीं पा रही थी, आवाज़ अच्छी नहीं आ रही थी। आज भी शायद आपको थोड़ा सा फील हो सकता है कि मेरी आवाज़ अजीब सी <laughs> सुनाई दे रही है। तो कल डॉक्टर के पास गई तो उसने कहा कि किसी चीज़ का एलर्जी है जो आपको ट्रिगर कर रहा है, हर विद इन फिफ्टीन डेज़ हर वीक में रिपीट हो रहा है।
तो ये खिचड़ी के लिए दाल और चावल को घी में भून लिया था। उसके बाद इधर इंडक्शन पे आ गई थी मैं खिचड़ी। इंडक्शन पे ना धीरे धीरे काफ़ी अच्छे से खिचड़ी बनती है, तो इसीलिए तो मैंने इसमें बे लीफ, वो दालचीनी, लौंग, इलायची सब डाल दिया। उसके बाद ये सब्जियाँ, तो आज की मतलब खिचड़ी तो मैं जनरली बनाती हूँ तो बीन्स वगैरह सब देती हूँ, लेकिन आज की खिचड़ी में ना सिर्फ आलू गोभी और मटर डाल के ये बनाएंगे। तो इसे मैंने भून लिया। उसके बाद अब इसमें मसाला, तो मसाला ज़्यादा कुछ नहीं, मैंने थोड़ा सा जिंजर ग्रेट किया था, थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा चिल्ली पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, बस इतना ही। तो इन सबको अब मैं इसमें डाल दूँगी इन सब्जियों में। ज़्यादा नहीं, क्योंकि ना ज़्यादा हो जाता है, तीखा हो गया तो बच्चे नहीं खाएंगे, इसलिए वो ध्यान में रख के ही बनाना पड़ता है। तो इधर ये सब्जियां भी भुन गई थी, मैंने उसमें टमाटर डाला। मिष्टी को टमाटर पसंद नहीं है, लेकिन फिर भी मैं डालती हूँ, उसे निकाल के दे देती हूँ। यहाँ पे ये जो घी में भुना हुआ दाल चावल था उसे मैंने इसमें डाला। अब इसे इसके साथ अच्छे से भुनेंगे। तो ये भुन गया। तो आज की खिचड़ी ना काफ़ी स्पेशल होती है, आप हमेशा बनाओ लेकिन ऐसा टेस्ट नहीं आता है। तो आज की खिचड़ी काफ़ी स्पेशल है, हर घर में बनाई जाती है। इसमें मैंने सॉल्ट दे दिया और अब डालेंगे इसमें पानी अपने हिसाब से। आपको कैसी खिचड़ी, कोई लोग बहुत पतली खिचड़ी खाते हैं, कोई बहुत गाढ़ी भी खिचड़ी खाता है, तो आपके हिसाब से आप अपना पानी का ना लेवल देख सकते हैं। उसके बाद मैंने कुकर लगा दिया और खिचड़ी तो अब विसल देनी थी, उसके बाद हो जाता। तो इधर मैंने पापड़ रोस्ट करा, क्योंकि खिचड़ी के चार यार हम लोग बोलते हैं, दही पापड़ घी अचार, तो खिचड़ी का कॉम्बिनेशन इन चारों के बिना अधूरा होता है। तो यहाँ पर मैं पापड़ तल ले रही थी। उसके बाद ये कुकर विसल दे के रेडी हो चुका था। तो इधर मैं आ गई थी इसे खोलने के लिए। तो देखिए, तो खिचड़ी काफ़ी अच्छी सी दिख रही थी। और अब मैंने खाना निकालना शुरू कर दिया था, क्योंकि खाने के बाद नेक्स्ट डे तो फिर से ना कॉलेज, ऑफिस, स्कूल सब खुल जाएगा। तो जैसे ही ना छुट्टियां ख़त्म होती हैं ना गाइस, तो नेक्स्ट डे की टेंशन शुरू हो जाती है। तो ये हर घर की कहानी है, हर किसी को टेंशन हो जाती है कि कल से फिर से स्कूल ऑफिस का लंच पैक करो, ये करो और क्या देना है, वो एक अलग ही सबसे बड़ा टेंशन होता है। तो यहाँ पर पापड़ अचार मैंने रख दिया था और दही अभी मुझे निकालना था। तो दही एक्चुअली हम लोग सोच रहे थे खाएं ना खाएं, क्योंकि रात हो गई है, रात को खाने के बाद ऑलरेडी कोल्ड है और कहीं बिगड़ ना जाए। तो फिर मैंने कहा कि थोड़ा सा एक चम्मच दही के साथ, मतलब खिचड़ी के साथ खाते हैं तो खा लेते हैं।